चलिए आज हम करते हैं आरएमएस के लिए कुछ यूनिटरी यूनिटरी मेथड के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन हमारे पास में है, क्वेश्चन में हमसे कहा गया है ट्वेंटी चॉकलेट्स कॉस्ट थ्री ट्वेंटी, ठीक है। तो क्वेश्चन में हमारे पास में सबसे पहले यहां पर दिया है नंबर ऑफ चॉकलेट्स एंड वो है ट्वेंटी एंड उन, उनका जो कॉस्ट है वो हमको दिया है रुपीज थ्री ट्वेंटी, करेक्ट। क्वेश्चन में लिखा है find the cost of thirty five such chocolates. तो हमने बताना है कि अगर ट्वेंटी चॉकलेट्स का कॉस्ट है थ्री ट्वेंटी तो थर्टी फाइव चॉकलेट्स का कॉस्ट कितना होगा ये हमने बताना है। क्योंकि हमने कॉस्ट निकालना है तो हम कॉस्ट को यहां पर राइट हैंड साइड की तरफ को रखेंगे, जो कि हमने रखा भी है, ठीक है। तो ट्वेंटी चॉकलेट्स का कॉस्ट है रुपीज थ्री ट्वेंटी, क्वेश्चन में पहले ये दिया है। तो हम सबसे पहले यूनिटरी मेथड में निकालते हैं कि अगर इतनी चीजों का इतना कॉस्ट है तो एक चीज का कितना कॉस्ट होगा। सबसे पहले वन को निकालना होता है, इतनी सारी चीजों का इतना कॉस्ट है तो एक चीज का कितना कॉस्ट होगा, सबसे पहले ये निकालते हैं यूनिटरी मेथड में। तो यहां पर भी हम वही करेंगे। ट्वेंटी चॉकलेट्स का कॉस्ट है थ्री ट्वेंटी, तो वन चॉकलेट का कॉस्ट कितना होगा? वन चॉकलेट का कॉस्ट तो कम होगा, अगर ट्वेंटी का इतना है तो वन का तो कम होगा। अब कितना कम होगा, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, इस ट्वेंटी को ना यहां पर ले जाएंगे और थ्री ट्वेंटी को डिवाइड कर देंगे, इस कॉस्ट को डिवाइड कर देंगे, ठीक है। तो रुपीज थ्री ट्वेंटी हमारे पास में है, इसको हम ट्वेंटी से डिवाइड कर लेंगे तो हमारे पास में वन चॉकलेट का कॉस्ट आ जाएगा। तो आपने याद रखना है, अगर ट्वेंटी चॉकलेट्स का कॉस्ट है थ्री ट्वेंटी तो वन चॉकलेट का कॉस्ट हो जाएगा थ्री ट्वेंटी अपॉन ट्वेंटी। अब देखिए क्वेश्चन में हमने ये बताना है कि थर्टी फाइव सच चॉकलेट्स का कॉस्ट कितना होगा। अब हमने थर्टी फाइव चॉकलेट्स का कॉस्ट निकालना है। अब देखो अगर वन चॉकलेट का कॉस्ट इतना है तो थर्टी फाइव चॉकलेट का जो कॉस्ट होगा वो हो जाएगा जितना वन चॉकलेट का कॉस्ट है into thirty five, correct. One chocolate का कॉस्ट है थ्री ट्वेंटी अपॉन ट्वेंटी, तो थर्टी फाइव चॉकलेट का कॉस्ट हो जाएगा वन चॉकलेट के कॉस्ट को हम थर्टी फाइव से इंटू कर लेंगे। अब इसको सॉल्व करते हैं, जीरो से जीरो कैंसिल आउट। अब यहां पर टू सिक्सटीन जा हो जाएगा ना, ये सिक्सटीन आ जाएगा, टू सिक्सटीन जा थर्टी टू। अब हमने सिक्सटीन से थर्टी फाइव को इंटू करना है, हाँ तो हमने क्या करना है, थर्टी फाइव को सिक्सटीन से इंटू करना है। अब सिक्स फाइव जा थर्टी, यहाँ पर थ्री, और सिक्स थ्री जा एटीन, ट्वेंटी वन, यहाँ पर क्रॉस, फिर यहाँ पर थर्टी फाइव, तो आ जाएगा हमारे पास में जीरो एंड सिक्स एंड फाइव, तो आ जाएगा फाइव सिक्सटी। तो देखिए हमारे पास में थर्टी फाइव चॉकलेट्स का, थर्टी फाइव चॉकलेट्स का कॉस्ट आ जाएगा फाइव सिक्सटी, कितना आ जाएगा फाइव सिक्सटी, है ना, इतना रुपए हो जाएगा। तो इस प्रकार से हम यूनिटरी मेथड में क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं ना।
अगर कुछ चीजों का हमें कॉस्ट दिया हुआ है तो सबसे पहले हम वन चीज का कॉस्ट निकालेंगे, फिर जितनी चीजों का कॉस्ट पूछा गया फिर उसको निकालेंगे। इस प्रकार से हम यूनिटरी मेथड में क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। तो अब हम करते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड, जिसमें हमसे कहा गया है 40 मीटर क्लोथ का कॉस्ट कितना है? टू हंड्रेड रुपीज। हमने निकालना है कि 50 मीटर क्लोथ का कॉस्ट कितना होगा। ठीक है, तो देखो भाई कॉस्ट निकालना है तो कॉस्ट को इधर रख लो। ठीक है, एंड लेंथ ऑफ क्लोथ, जो कपड़ा है उसका लेंथ को यहां पर रख लो। अब क्वेश्चन के फर्स्ट पार्ट में हमसे कहा गया कि जो 40 मीटर क्लोथ है उसका कॉस्ट कितना है, रुपीज टू हंड्रेड। कितना है? रुपीज टू हंड्रेड। अब देखिए अगर 40 मीटर का कॉस्ट है रुपीज फोर हंड्रेड तो 1 मीटर का कॉस्ट कितना होगा? ठीक है, हमने निकालना है 1 मीटर का कॉस्ट पहले, है तो 1 मीटर का कॉस्ट निकालने के लिए हम 40 को यहाँ पर नीचे डिवाइड लेकर के जाएंगे, इस तरफ लेकर के जाएंगे तो यहाँ पर नीचे डिवाइड मिल जाएंगे, तो रुपीज टू हंड्रेड के नीचे यहाँ पर 40 आ जाएगा। अगर 40 मीटर का कॉस्ट है टू हंड्रेड रुपीज तो 1 मीटर का कॉस्ट हो जाएगा 200 अपॉन में 40। अब क्वेश्चन में हमसे कहा गया कि 50 मीटर क्लोथ का कॉस्ट कितना होगा, तो अब हमने निकालना है 50 मीटर क्लोथ का कॉस्ट कितना होगा। देखो 1 मीटर का कॉस्ट हम निकाल चुके हैं, अगर हमने 1 मीटर का कॉस्ट निकाल लिया है तो 50 मीटर का कॉस्ट निकालने के लिए हम 1 मीटर वाले कॉस्ट को 50 से इंटू करेंगे। हाँ, दिमाग में बिल्कुल बैठ जानी चाहिए बात। तो 200 अपॉन 40 यहां पर है, इसको हम 50 से इंटू कर लेंगे। हाँ, अब देखो 0 से 0 कट गया, अब 4 से भी काटना है, 4 5 या 20 होता है और एक 0 बच गया, तो अब 5 इंटू फिफ्टी हो जाएगा 250। तो हमारे पास में 50 मीटर क्लॉथ का कॉस्ट कितना आ गया, रुपीज टू फिफ्टी। तो ये आ गया हमारे सेकंड क्वेश्चन का फाइनल आंसर। तो चलिए अब हम करते हैं question number third. Question number third में देखिए हमसे कहा गया एक कार कवर करता है डिस्टेंस 522 किलोमीटर 36 लीटर ऑफ पेट्रोल में, यानी कि अगर हम कार में 36 लीटर पेट्रोल भरवाते हैं तो वो 522 किलोमीटर को, अ, 522 किलोमीटर का डिस्टेंस कवर कर लेता है। तो क्वेश्चन में हमसे पूछा गया है how far can it travel on 14 litre of petrol. तो हमने बताना है कि अगर हम 14 लीटर पेट्रोल भराएंगे तो कितना वो चलेगा। तो यानी कि हमने how far यानी कि डिस्टेंस को निकालना है, तो डिस्टेंस को निकालना है तो डिस्टेंस को यहां पर लिखेंगे, डिस्टेंस ट्रेवल्ड को यहां पर लिखेंगे। हाँ, डिस्टेंस जितना ट्रेवल्ड होता है उसको यहां पर हमको लिखना पड़ेगा। एंड यहां पर हम पेट्रोल को लिखेंगे, कितना पेट्रोल हमने भराया है। हाँ, तो देखो कहा गया है कि अगर हम 36 लीटर पेट्रोल भरवाते हैं तो कितना चलता है वो, 36 लीटर पेट्रोल में वो चलता है 522 किलोमीटर।
अगर 36 लीटर में 522 किलोमीटर चलता है तो वन लीटर में कितना चलेगा? 36 से यहाँ पर डिवाइड कर लेंगे तो 522 को हम 36 से डिवाइड कर लेंगे, इतना किलोमीटर वो चलेगा। फिर हमने निकालना है कि 14 लीटर में कितना चलेगा। अब देखो हमने वन लीटर में कितना चलेगा वो तो निकाल लिया। तो 14 लीटर में हम क्या करेंगे, जितना वन लीटर में वो डिस्टेंस ट्रेवल करता है है ना 522 अपॉन 36 किलोमीटर डिस्टेंस ट्रेवल करता है वन लीटर में ना तो वन लीटर में जितना डिस्टेंस ट्रेवल करता है तो 14 लीटर में 14 से उसको इंटू कर लो, उतना डिस्टेंस ट्रेवल करेगा। ठीक है, इतना किलोमीटर डिस्टेंस ट्रेवल करेगा। अब जरा थोड़ा सॉल्व कर लेते हैं इसको, है ना। अब देखो हमें पता है कि टू से कैंसिल आउट कर सकते हैं, टू एटीन जा और टू सेवन जा। अब टू से वापस से कैंसिल करते हैं, टू नाइन जा, तो ऊपर यहाँ से टू से डिवाइड करेंगे तो टू टू जा फोर, वन टू टू सिक्स जा ट्वेल्व, टू वन जा टू। अब नाइन से सीधा इसको डिवाइड कर लेते हैं, तो नाइन से इसको कैंसिल आउट करेंगे तो हमने नाइन से टू सिक्स वन को डिवाइड करना है। हमने क्या करना है, नाइन से टू सिक्स वन को डिवाइड करना है, तो नाइन टू जा एटीन, ठीक है, तो सिक्स सिक्सटीन में से एट गया एट यहाँ पर आएगा, ठीक है, एंड यहाँ पर वन, तो नाइन नाइन जा एटी वन यहाँ पर आ जाएगा, कैंसिल आउट हो जाएगा। तो जब हमने नाइन से टू सिक्स वन को डिवाइड किया तो हमारे पास पे कितना आएगा, ट्वेंटी नाइन आएगा। तो नाइन से टू सिक्स वन को डिवाइड करने पर कितना आएगा, ट्वेंटी नाइन आएगा। अब हमने ट्वेंटी नाइन से सेवन को मल्टीप्लाई करना है। अब हमने क्या करना है, ट्वेंटी नाइन को हमने सेवन से मल्टीप्लाई करना है, सेवन से इसको मल्टीप्लाई करना है। तो सेवन नाइन से सिक्सटी थ्री का थ्री, यहाँ पर सिक्स, तो सेवन टू जा फोर्टीन, फोर्टीन और सिक्स कितना होता है ट्वेंटी, तो टू जीरो थ्री आ जाएगा। तो कितना आ जाएगा, टू जीरो थ्री, कितना आएगा, टू जीरो थ्री।
Two zero three.
तो हमने देखा कि फोर्टीन लीटर पेट्रोल में कितना डिस्टेंस ट्रैवल होगा, 203 किलोमीटर डिस्टेंस ट्रैवल होगा। हाँ, तो देखिए आ गया हमारे पास में थर्ड पार्ट का आंसर। हाँ, तो चलिए अब हम करते हैं question number fourth. Question number fourth में लिखा है travelling 900 kilometre by rail cost rupees 280। अगर हम 900 किलोमीटर डिस्टेंस ट्रैवल करते हैं रेल से तो हमें लगता है 280 रुपए। तो बोलता है what would be the fare, तो बताइए कितना किराया लगेगा अगर हम 360 किलोमीटर ट्रैवल करते हैं रेल से। तो देखिए हमें किराया निकालना है, फेयर निकालना है, तो फेयर निकालने के लिए हम फेयर को यहां पर लिखेंगे और जो डिस्टेंस हम ट्रैवल कर रहे हैं उसको यहां पर लिखेंगे। जो निकालना होता है उसको हम राइट हैंड साइड में लिखते हैं, करेक्ट। अब देखिए पहले वाले केस में, पहले वाले केस में हम 900 किलोमीटर डिस्टेंस ट्रैवल करते हैं, 900 किलोमीटर डिस्टेंस ट्रैवल करते हैं एंड उसका किराया आता है रुपीज 280।
अगर हम वन किलोमीटर डिस्टेंस ट्रेवल करेंगे तो हम 900 से यहाँ पर डिवाइड कर लेंगे। तो हम रुपीज़ 280 को 900 से डिवाइड कर लेंगे, ठीक है? 900 किलोमीटर चलते हैं तो 280 रुपीज़ किराया होता है। अगर वन किलोमीटर चलना है तो 900 से इधर पर यहाँ पर डिवाइड कर लेंगे 280 को डिवाइड कर लेंगे तो इतना किराया हो जाएगा। अब कहा गया कि अगर हमको 360 किलोमीटर चलना है, अगर हमको 360 किलोमीटर चलना है तो फिर बताइए कितना किराया लगेगा। अब देखिए वन किलोमीटर का किराया हम निकाल चुके हैं।
Into three sixty.
हाँ वन किलोमीटर का किराया हम निकाल चुके हैं। 360 किलोमीटर का किराया चाहिए तो इसको हम वन किलोमीटर के किराए को हम 360 से इंटू कर लेंगे। तो रुपीज़ टू एट्टी लेते हैं यहाँ पर, अपॉन में 900 है, इसे 360 से इंटू कर लेंगे तो 360 किलोमीटर का किराया आ जाएगा। अब ज़ीरो से ज़ीरो कट जाएगा, अब हम इसको काटेंगे नाइन से, नाइन टेन जा नाइनटी, नाइन फोर जा थर्टी सिक्स, अब ज़ीरो से ज़ीरो ये भी कट जाएगा।
Sir nine कैसे कर सकता
अब अब फोर इंटू ट्वेंटी एट हमको करना पड़ेगा। फोर एट जा थर्टी टू का टू, थ्री कैरी यहाँ पर, फोर टू जा एट और थ्री इलेवन, तो आएगा वन वन टू, तो कितना आ जाएगा वन वन टू रुपीज। तो थ्री सिक्सटी किलोमीटर का किराया कितना आएगा one one two kilometre, one one two rupees, ठीक है।
सर ये।
तो थ्री सिक्सटी किलोमीटर का किराया कितना आ जाएगा वन वन टू रुपीज। तो ये आ गया हमारे पास में फोर्थ पार्ट का फाइनल आंसर।